Hello students, welcome to our another video. इस वीडियो में आपको क्लास 10 का सिलेबस मार्क कराने वाला हूं from latest edition of RD Sharma 2022 में से। कई बच्चों का मुझे मैसेज आया था कि सर आपने NCERT book में से तो सिलेबस मार्क करा दिया है, बट RD Sharma में हमें काफ़ी दिक्कत हो रही है कि कौन सा टॉपिक हमें करना है कौन सा नहीं करना। तो इस वीडियो में आपको मैं पूरी डिटेल बताने वाला हूँ और चैप्टर वाइज आपको हर एक टॉपिक मार्क कराऊंगा, जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपने पूरी वीडियो को ध्यान से देखना है और अपनी बुक में मार्क करते चले जाना है कि कौन से टॉपिक आपको करना है कौन से नहीं करने। ये video specially for CBSE student के लिए है, because according to CBSE syllabus कौन कौन से टॉपिक आपके इस साल आने वाले हैं उसी को मैं यहाँ पर फॉलो करूँगा। अदर बोर्ड का मुझे यहाँ पर मैं डिस्कस नहीं करूँगा। यहाँ पर मैं सिर्फ CBSE board के स्टूडेंट्स को पूरा सिलेबस मार्क कराने वाला हूँ from latest edition of RD Sharma 2022 में से। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये आपकी लेटेस्ट बुक है for class 10 mathematics RD Sharma की। ये आपका कंटेनिंग डिटेल है। तो सबसे पहले फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं, रियल नंबर। रियल नंबर में सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन तो पढ़ना ही है कि इसका इंट्रोडक्शन क्या है। फर्स्ट एक्सरसाइज जो आपकी 1.1 है वो आपको नहीं करनी, ये आपकी डिलीटेड है। सेकंड एक्सरसाइज आपकी 1.2 वो भी आपको नहीं करनी, वो आपकी डिलीटेड है। थर्ड एक्सरसाइज आपको करनी है। फोर्थ एक्सरसाइज आपको करनी है और 1.5 भी आपको करनी है। जो इसकी आपकी नेक्स्ट एक्सरसाइज है 1.6 वो आपकी डिलीटेड है, तो ये आपको नहीं करनी। तो इस चैप्टर में आपको 1.3, 1.4 और 1.5 आपको करनी है। उसके अलावा जितनी भी एक्सरसाइज है वो आपकी रिमूव्ड है। तो ये हो गया आपका first chapter real number. Second chapter है हमारा पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल में सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन पढ़ना है, उसके आपने ग्राफ के बारे में पढ़ना है और क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है उसके बारे में सिर्फ स्टडी करना है और उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन कैसे होती है वो आपने सिर्फ समझनी है। और इसकी सिर्फ आपको एक्सरसाइज 2.1 कवर अप करनी है और इससे जो पहले एग्जाम्पल मेंशन है उसको आपने फॉलो करना है। तो 2.1 आपकी पूरी होगी। इसके अलावा आपका 2.2 आपके डिलीटेड है और 2.3 भी आपको नहीं करनी। अकॉर्डिंग टू New Syllabus जो इस साल आपको मेंशन हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको 2.2 और 2.3 आपकी डिलीटेड है, ये आपको नहीं करनी है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा pair of linear equation in two variable. इसमें आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज आपको करनी है और इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन भी करना है आपको। सेकेंड एक्सरसाइज भी आपको करनी है।
Third भी आपको करनी है। फोर्थ जो आपकी एक्सरसाइज है वो आपकी बेस्ड है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, तो वो आपका डिलीटेड है, तो 3.4 आपको नहीं करनी। बट अगर आप इसी वाले क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करोगे by other method like elimination method और सब्स्टिट्यूशन मेथड, तो इन क्वेश्चन के आप सिर्फ प्रैक्टिस कर सकते हो और इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो by this two method. Cross multiplication method आपका रिमूव हो गया, तो इस करके आप उस मेथड से आप इस इक्वेशन को सॉल्व नहीं करोगे, आप अदर मेथड से इस इक्वेशन को जस्ट फॉर प्रैक्टिस के पर्पज़ के लिए आप इसको कंसिडर कर सकते हो, अदरवाइज ये एक्सरसाइज आपकी रिमूव्ड है। 3.5 आपको करनी है, 3.6 भी आपको करनी है, 3.7 भी आपकी कवरअप है, 3.8 भी आपकी कवरअप है, 3.9 भी आपकी कवरअप है, ये आपको करनी है। 3.10 आपकी डिलीटेड है because यहाँ पर आपकी इक्वेशन सॉल्व होएंगी बाय यूजिंग रिडक्शन मेथड, तो इस करके 3.10 आपको नहीं करनी, 3.11 आपको करनी है। तो इस चैप्टर में आपको 3.4 और 3.10 नहीं करनी, बाकी एक्सरसाइज आपकी आएंगी सिलेबस में। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसमें आपका फर्स्ट एक्सरसाइज कवर अप है, सेकंड एक्सरसाइज आपको करनी है, थर्ड भी आपकी कवर अप है, फोर्थ भी आपको करनी है। इसमें आपका कंप्लीटिंग the square method आपका डिलीटेड है, पर उसके बेस पर यहाँ पर इस साल जो नई एडिशन आपकी बुक आई है उसमें ऑलरेडी आपका वो मेथड डिलीटेड है, तो इस करके इसमें आपको कोई पोर्शन आपको डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। ऑल एक्सरसाइज आपको इसमें आपको करनी है, तो इसमें आपका no deletion in new edition book. But अगर आपके पास ऑल एडिशन बुक है तो वहाँ पर आपकी एक्सरसाइज बेस्ड होगी by using completing the square method, तो वो टॉपिक आपका डिलीट हो गया है इस चैप्टर में से। तो नेक्स्ट चैप्टर है आपका एपी। एपी में आपका कोई पोर्शन आपका डिलीटेड नहीं है, तो इस करके यहाँ पर आपको सारे टॉपिक को कवर अप करना है और सारी एक्सरसाइज आपको कंप्लीट करनी है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। फर्स्ट एक्सरसाइज आपको करनी है, सेकंड एक्सरसाइज आपको करनी है, ये आपकी बेस्ड है डिस्टेंस फॉर्मूला। थर्ड एक्सरसाइज आपकी बेस्ड है internal section section formula. Next topic जो आपका एरिया ऑफ ट्रायंगल है वो आपको नहीं करना। 6.4 आपको करनी है, ये आपकी बेस्ड है सेंट्रोइड ऑफ ट्रायंगल, तो इस करके 6.4 आपकी इंपॉर्टेंट है। इस पर आपका एक क्वेश्चन आ सकता है बोर्ड में, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है। एरिया ऑफ ट्रायंगल आपकी रिमूव्ड है, तो इस करके इस एक्सरसाइज को आपने नहीं करना। 6.5 आपके डिलीटेड है, तो ये टॉपिक आपको नहीं करना। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा ट्रायंगल।
First exercise आपको करनी है। इसमें आपको ये थ्योरम नंबर 1 भी आपको करनी है, बीपीटी थ्योरम। इसका आपको कन्वर्स भी करना है, ये आपका converse of BPT theorem most important. 7.2 आपको करनी है, 7.3 आपको करनी है, 7.4 भी करनी है आपको, 7.5 भी करनी है आपको। पाइथागोरस थ्योरम आपको थ्योरम आ सकती है तो इस करके उसका प्रूफ कीजिए। 7.6 भी आपको करनी है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा सर्कल। सर्कल में कोई पार्ट आपका डिलीट नहीं है तो इस करके इसमें आपको सब कुछ करना है। इसमें आपकी दो थ्योरम यूज होंगी, दोनों को आपने समझना है और उसका प्रूफ आपको आना चाहिए। तो इस चैप्टर में आपका कोई पार्ट डिलीट नहीं है, इसमें सारी एक्सरसाइज आपको करनी है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन आपका इस बार डिलीटेड है तो ये चैप्टर आपने छोड़ देना है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। इसमें आपको फर्स्ट एक्सरसाइज करनी है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा trigonometric ratio of some specific angle. 0 से लेकर 90 तक आपको ये टेबल याद होना चाहिए। इसके ऊपर जो एक्सरसाइज बेस्ड है वो आपको करनी है 10.2। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है trigonometric ratio of complementary angle, ये आपका रिमूव हो गया है। 10.3 आपको नहीं करनी है। नेक्स्ट चैप्टर हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। इसमें आपको इस आइडेंटिटी का आपको प्रूफ भी आना चाहिए, बट जो अदर आइडेंटिटी है like secant square theta is equal to 1 plus tan square theta और cosec square theta is equal to 1 plus cos square, इसका आपको प्रूफ नहीं आएगा। बट इसको आइडेंटिटी को अप्लाई कैसे करते हैं क्वेश्चन में वो आपको करना है, बट जो आपका प्रूफ सीखना है वो इसका सीखना है। 11.1 आपको पूरी करनी है। 11.2 भी आपको पूरी करनी है, नो डिलीशन। नेक्स्ट है हमारा हाइट एंड डिस्टेंस। इसमें कोई पोर्शन आपका डिलीट नहीं है तो इस करके ये आपको पूरा करना है। नेक्स्ट है हमारा एरिया रिलेटेड टू सर्कल। इसमें आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज आपको करनी है, सेकंड एक्सरसाइज आपको करनी है, थर्ड एक्सरसाइज है आपका बेस्ड है सेगमेंट ऑफ सर्कल। इसमें आपको सेंट्रल एंगल अगर आपका 120 डिग्री होगा, जो 90 डिग्री से अबव होगा वो वाले क्वेश्चन आपको नहीं करने। जैसे कि यहाँ पर सेंट्रल एंगल दे रखा है 120, तो ये वाला क्वेश्चन आपको नहीं करना। जिसमें आपके सेंट्रल एंगल आपके 90 या 90 से छोटे होंगे वो वाले क्वेश्चन आपको आ सकते हैं और फाइंड आउट करने के लिए आएगा आपको find the area of segment. तो इसलिए 13.3 में आपने ये ध्यान रखना है कि सेंट्रल एंगल आपका 90 डिग्री से अबव नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज आपकी आएगी, इसमें कोई डिलीशन नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम।
इसमें आपको 14.1 करनी है, आपको 14.2 भी आपको करनी है। थर्ड आपके एक्सरसाइज बेस्ड है on frustum of right circular cone, तो ये आपका टॉपिक डिलीटेड है, तो इस करके इस टॉपिक के बेस पर जो आपकी एक्सरसाइज अभी आएगी 14.3 वो आपको नहीं करनी है। तो ये एक्सरसाइज आपकी डिलीटेड है, तो ये आपको नहीं करनी है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा स्टैट्स। इसमें आपको फर्स्ट एक्सरसाइज आपको करनी है, सेकंड आपको करनी है नो डिलीशन, थर्ड आपको करनी है, फोर्थ भी आपको करनी है 15.4, 15.5 भी आपको करनी है, ये आपकी बेस्ड है मोड पर। नेक्स्ट जो उसके बाद आपका आएगा relationship between mean and median mode, ये आपको सिर्फ रिलेशन आपको याद होना चाहिए। Then उसके बाद जो आपका ओजाइव है, लेस देन मेथड और मोर देन मेथड, ये टॉपिक आपका डिलीटेड है, तो 15.6 आपको नहीं करनी है। नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है प्रोबेबिलिटी, इसमें कोई पार्ट आपका डिलीट नहीं है, तो इस करके इसमें आपको सारी एक्सरसाइज को कवर अप करना है। 16.1 आपको करनी है, सारे क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। जो आपकी सेकंड एक्सरसाइज बेस्ड है ज्योमेट्रिक प्रोबेबिलिटी, ये आपको नहीं करनी, आपको सिर्फ थियोरेटिकल वाली प्रोबेबिलिटी आएगी, तो ज्योमेट्रिक प्रोबेबिलिटी पे जो आपकी बेस्ड एक्सरसाइज वो आपकी डिलीटेड है, तो ये आपको नहीं करना। तो ये थे आपके टॉपिक जो आपको इस साल करने हैं from RD Sharma latest edition book में से। अगर आपके पास ऑल एडिशन है तो आप टैली कर सकते हो टॉपिक और उसमें मार्क कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हम क्लास 10 और 9 का RD Sharma solution भी डाल रहे हैं, वो भी चैप्टर वाइज। सम चैप्टर्स का सोल्यूशन ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप RD Sharma कर रहे हो तो अगर आपको सोल्यूशन करने में दिक्कत हो रही है तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और RD Sharma का सोल्यूशन कर सकते हो, वो भी लेटेस्ट एडिशन बुक से, वो भी chapter wise with easy explanation के साथ। तो मिलते हैं जल्द आपको नेक्स्ट वीडियो में।